हालो मेरा नाम दॉक्टर दीपक क्रेकर है मैं सैक्याट्रिस्ट, हिप्नो थेरेपिस्ट, एनल्पी ट्रेनर, सेक्सलोजिस्ट, इडिक्षन स्पेचलिस्ट और एक कोच हूं मैं आप से बात करने वाला हूं कि हमारे पास में जो पेशिंट आते हैं तो काफी पेशिंट हमको ऐसा ऐसी कंप्लेंट करते हैं कि उनको सुबह जल्दी वह उठ जाते हैं और सुबह उठने के बात में उनको बहुत ही खराब आपको जल्दी वह सो गये हो रातको साथा घंटे नीन आने के बावजूद भी उनको सब्रे ऐसा लगेंगा कि ने आपके नीन इथा जाते है उनको अच्छा लगता है जरे देड़े डिपरेस लगना नर्वस लगना तुबर लोना और फिर ऐसा जैसा दिन आगे आगे सुभा तो उनको ऐसा लगता है कि वह कभी-कभी लोगों को आइसे लोगों को अब आत्मा त्याख़त कुशी करने के भी विचार आते हैं तो यह एक टिपिकल है अच्छा यह लोगों को ऐसा नहीं कि रात को अच्छी नीन आहेंगे ऐसा को जरूरी नहीं बेड के उपर बाय तरब देने तरब मतलब वो यह restless जैसे रहते हैं और सुभा फिर जल्दी उठ जाना फिर सब लोग सोते रहते घरवाले करना क्या मालूम नहीं काम करने में एंट्रेश नहीं यह क्लासिकल डिप्रेशन का लक्षन है उसको हम बोलते हैं एंडोजन डिप्र है कि क्लासिकल जल्दी उठ जाना तुब जल्दीんな दुखी रहना सुबह ज्यादा डिप्रेशन में रहना और जैसा सद्धिन आगे वढ़ते जाएंगा श्याम तो लेस ऐसा क्लासिकल डिप्रेशन जिसमें ब्रेन में जो एंडोक्राइन से या हर्मोनल लेवल से या केटेकॉलामिन से जो भी chemical जो बैलेंसे से जो भी chemical हर्मोन से वो उनका असंतुलन होना जैसा serotonin levels कम हो जाती है dopamine levels कम हो जाती है nor epinephrine levels कम हो जाती है और उससे फिर उनको सुबह अच्छा नहीं लगता इसमें टिपिकल दवाई लेते है गोलियां खाते है एंटीडिप्रेशन गोलि लेते है तो दो-तीन हफते में इनको अच्छा लगने लगता है और एकदम ही मतलब जासा कुछ हुआ है इस तरह का रहता है तो आपके आजब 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 में काफी ऐसे लोग होंगे जो सफर कर रहे तकलीब में है विचारे मालूमने कि यह डिप्रेशन है वो कोई पागल लोग नहीं है मगर वो सुबह उनको अच्छा ही लगता नहीं और यह इलाज उनका क्या नहीं तो छे मेने से लेके नौ मेने साल भर उनको ऐसा ही लगता है फिर काम में मन नहीं लगना फिर जिन भर में डाउन रहना प्रोड़क्टिविटी मतलब उत्पाद अगता कम हो जाना कभी-कभी यह लोग कुछ भी कर लेते हैं तो आप जरूर यह लोगों को शेर करो लोगों तो पहुचाओ और हमको depression free India करना है ऐसा भोला जाता है कि हर चार वेक्ति में से एक वेक्ति को depression हो जाएगा अब आने वाले कुछ साल में हमको depression free India हम करते है कि निराशा वाला इंडिया है नहीं जहां लोग संभावना की बात कर रहे वो इंडिया, वो हमारा भारत देश, तो उसके हम जब बात करें लोगों को इस शेर करो, किसकों को ऐसा लगता है, तो उन्होंने अपने साइकियाटरिस को कंसेल करना चाहिए, और दवय जी वो लेते हैं, तो डेफिनेटली एक सो एक टक्का नहीं, एक हजार एक टक्का सबकायों सिटला चाहिए, बातचीत करना और जो कॉन्वरेशन सबकॉंश आठ सम लुएर, अलाल यह लोग अच्छे नहीं आए, मैं बुरसे का देशिए, मैं तो क्ष़ज़ कहने हो आदा चाहिए, मैंने तो बहुत लोगों को दूप पहुचा हूआ है, लोगों भी भी बहुत रहता ने लोगों को तो गिल लगना तो ऐसे यह सबकॉंशेस माइड में विचारों का इतना ज्यादा कन्फीजन हो जाता है तो यह लोगों से मतलब इनको दवाई से तो अच्छे हो जाएंगे ज़रूर सवाल ही नहीं मगर इनसे यह हम बातचीत करते हैं तो इनका ज बातचीत करके जो उनका जो बिलीव सिस्टीम है जो अंदर सबकॉंशेस में में वैटा होगा है वो यह हम ट्रांस्फॉर्म करते हैं वो यह हम बदलते हैं तो इनको बहुत फायदा हो जाएगा हमको इंडिया डिप्रेशन फ्री करना है हर चार लोगों के पीछे एक आदम बढ़ जाएगी और हमको जो हमारा सपना है कि डिप्रेशन फ्री इंडिया वो जरू साखर हो जाएगा यह आपको इस वीडियो अच्छा लगता है इसको शेर करो उसको सब्सक्राइब करो लाइक करो और यह डिप्रेशन फ्री इंडिया करने में अपना हाथ बटाओ थैं झाल